विपक्स के हमारे सुखे कोछ साथियों ने हाँ महंगगाय का मुद्दा भी उठाया अच्छा लगता देश का भी भला होता अगर आपके चिंता तब भी होती जब कॉंग्रेस के नेत्रुत्म में यूपीय की सरकार थी यह दर्दू समय भी होना चाहिए था आप शाहिद भूल गए हैं मैं जर आपको याद दिलनाना चाहता हूँ कॉंग्रेस सरकार के आखरी पांच सालों में लगबग पूरे कारकाल में देश को डबल दीजिट महंगाय की मार जिलनी पड़ी थी हमारे आने से पहले यह स्थिती थी कॉंग्रेस की नीतियां ऐसी थी कि सरकार खुद मानने लगी थी कि महंगाय उसके नियंतन से बाहा रहा दो हजार ग्यारा में कतकानिन वित्त मंत्री जी ने लोगों से बेशर्मी के साथ कह दिया था कि महंगाय कम करने के लिए किसी अलादिन के जादू की उमिद न करें ये आपके नेताओं की और संवेदन सिल्टा हमारे चिदंबरम जी जो कि इन दिनों इकोनोमी पर अखबारों में लेख लिखते हैं जब सरकार में थे तब क्या कहते थे उस समय के नेता क्या कह रहे थे आपके वो कहते थे 2012 में उन्होंने कहा था कि लोगों को 15 रुपिय की पानी की बोतल और 20 रुपिय की आश्क्रीम खरिदे में तकलिब नहीं होती लेकिन गेहूं चावल पर एक रुपिया बढ़ जाए तो बरदास्त नहीं के होता ये आपके नेताओं के बयान याने महंगाई के प्रती कितना असम्वेदन से रुपिया था ये चिंता का कारण है मानियद्य जी महंगाई देश के सामाने मानवी से सीधा जुड़ा हुआ मुद्दा है और हमारी सरकार ने NDA सरकार ने पहले दिन से सतर्क और सम्वेदन सिल रह करके इस मसली को बारिकाई से हैंडल करने का प्रयास किया है और इसलिए हमारी सरकार महंगाई नियंतर को अपनी वित्तिय पॉलिशी का प्रात्मिक लक्ष बनाया हमने मान्यतर जी सो साल में आई इतनी बड़ी महामारी के इस कालखंड में भी हमने प्रयास किया कि महंगाई और जरूरी चीजों की किमत आस्मान न चुए सामान नयम मानवी के लिए सामान नयम मानवी के लिए दादा आपके काम की बात है अरे आपके काम की बात है में जालो रहा है आपके काव आएगा खुराबे आगे जाओंगा तो आपके काव आएगा माने देजे महंगाई और जरूरी चीजों की किमत आसमान नच हुए सामान नयम मानवी के लिए खास कर गरीब के लिए महंगाई बरदाज की सीमा से बाहर न हो और महंगाई को नियंतरह में रखने के लिए हमने क्या किया है यह आँक्रे खुद बता रहे है कॉंग्रेस के जहां महंगाई दर डबल डिजिट में थी दस प्रतिशत से ज़्यादा थी वहीं 2014 से 2020 के 2014 से 2020 था महंगाई पांच प्रतिशत से कम रही है पांच प्रतिशत से कम रही है कोरोना के बावजुद आपको मैं बोलने देना चाहता हूं तो कि आगे हाथ भी मजह होने वाली है जड़ा इंतजार करो आ रहा हूं कोरोना के बावजूर इस साल मेंगाई 5.2 प्रतिशत रही है और उसमें भी फूड इंफलेशन 3 प्रतिशत से कम रही है आप अपने समय में वेश्वीक परिसितियों की दुहाई देकर पल्ला जाड़ लेते थे वैसे महँगाई पर कॉंग्रेस के राजबैं पंडित नहरु जी ने लाल के लिए से क्या कहा वो जरह आपको मैं बताना चाहता पंडित नहरु देश के पहले प्रदान मंत्री लाल के लिए से बोल रहे है देखिए आपकी इच्छा रहती है ने मैं पंडी जी का नाम नी बुलता हूँ आज में बार-बार बुलने वाला हूँ आज तो नहरू जी ही नहरू जी मजा नी जी आज आपके नेता कहेंगे बजा हाई हाई मन्य देजी पंडीत नहरू जी ने लाल किले पर से कहा था और ये उस जमाने में कहा गया था तब ग्लोबलाइजेशन इतना नहीं था नाम मात्र का भी नहीं था उस समय नहरू जी लाल किले से देश को संभोधन करते हुए क्या कह रहे है कभी कभी कोरिया में कोरिया में लड़ाई भी हमें प्रभावित करती है इसके चलते वस्तूओं की किमते बढ़ जाती है इती नहरू जी बारत के पहले प्रदान मंत्री कभी कभी कोरिया में लड़ाई भी हमें प्रभावित करती हैं इसके चलते वस्तूओं की किमते बढ़ जाती हैं और यह हमारे नियंत्रण से भी बहार हो जाती हैं देश के सामने देश का पहला प्रदान मंत्री हाद उपर कर देता है आगे कहते हैं देखो जी आपके काम की बात है आगे कहते हैं बंडित नहरू जी आगे कहते हैं अगर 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 अमेरिका में भी कुछ हो जाता है तो इसका असर भी बस्तों की किमत पर पड़ता है सोचिये सोचिये तब महिंगाई की समस्या कितनी गंबीर थी कि नहरू जी को लाल किले से देश के सामने हाथ उपर करने पड़े थे नहरू जी ये तब कहा था मानिय अद्यक जी अगर कॉंग्रेट्स सरकार आज सब्ता में होती क्या देश का नसीब है देश बज़ गया लेकिन आज अगर आप होते तो महिंगाई कोराने कोरोना के खाते में जमा करके जार करके निकल जाते आप लोग लेकिन हम बड़ी सम्वेदन जिल्ता के साथ इस समस्या को महत्वपून समच करके उसके समाधान के लिए पूरी ताकत से काम कर रहे हैं आज आज दुनिया में अमेरिका और OECD देशों में अमेरिका और OECD देशों में महेंगाई साथ प्रतिशत है करीब करीब साथ प्रतिशत लेकिन माने दिक जी हम किसी पर ठीकरा फोड़ करके भाब जाने वालों में से नहीं है हम इमानदारी से प्रयास करने वालों में लोग है जिम्मेवारी के साथ देश वात्षियों के साथ खड़े वेरे वाले लोग